JP University के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी खबर, यूनिवर्सिटी द्वारा सब कुछ रद्द कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, सब कुछ रद्द होने वाला है। जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हो सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही चिंताजनित खबर है। वीडियो को पूरा ध्यान से देखो दोस्तों, क्योंकि हमारे देश में, हमारे बिहार राज्य में वेरिएंट ओमिक्रॉन आ गया है। जी हाँ दोस्तों, इसको लेकर यूनिवर्सिटी में अब परीक्षा, एडमिशन, रजिस्ट्रेशन, Exam फॉर्म सब कुछ रद्द होने वाला है। जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हो, Live प्रूफ आपको दिखाऊंगा, इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको दूंगा। सबसे पहले आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन का गूगल ओपन कर लें और सर्च बॉक्स में टाइप कर दें। जी हाँ, सर्च बॉक्स में टाइप कर दें J P V admission dot O R G लिख कर आपको सर्च कर देना है। जैसे लिख कर सर्च करोगे आपके सामने एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। नया विंडो ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने नया विंडो ओपन हो चुका है। जयप्रकाश विश्वविद्यालय के जो भी स्टूडेंट्स परीक्षा दिए हैं, जिनका रिजल्ट जारी होने वाला है उनका रिजल्ट रुक जाएगा, जिनका परीक्षा होने वाला है उनका परीक्षा रुक जाएगा, जिनका Exam फॉर्म होने वाला है Exam फॉर्म रुक जाएगा, जिनका रजिस्ट्रेशन होने वाला है रजिस्ट्रेशन रुक जाएगा, जिनका एडमिशन होने वाला है एडमिशन रुक जाएगा, सब कुछ रद्द होगा। ये क्योंकि दोस्तों देखिए, पिछली बार 2020 में लॉकडाउन लगा था, 2021 में लॉकडाउन लगा था, बहुत ज़बरदस्त लॉकडाउन लगा था। अब तीसरी बार ये तीसरी लहर है जो फिर से लॉकडाउन लगने वाला है, जिसको लेकर जो है सभी शैक्षणिक संस्थान बंद हो जाएंगे, कोचिंग सेंटर, स्कूल, महाविद्यालय, विश्वविद्यालय सब कुछ रद्द हो जाएगा, यानी सब कुछ फिर से क्लोज हो जाएगा। क्लोज होने का मतलब यह है कि सारे सेशन सत्रह फिर से लेट होंगे। जी हाँ, जो इस साल कंप्लीट होने वाले हैं वो अब अगले साल कंप्लीट होंगे। अब ये लॉकडाउन कब तक चलेगा, कितने तारीख तक रहेगा, कितने तारीख से लागू होगा, विश्वविद्यालय में सब कुछ कैसे बंद होगा, कितने तारीख से बंद होगा, सभी जानकारी इस वीडियो में बताई गई है। वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। चैनल पर न्यू यूजर हैं तो Subscribe कर लीजिए, नीचे लाल कलर का Subscribe का ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लिक कर दीजिए। आने वाली सभी जुड़ी जानकारी JP University से और बिहार की तरफ से मिलता रहेगा आपको सबसे पहले हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर। चलिए स्टार्ट करते हैं और आपको Live प्रूफ ले चलते हैं। वीडियो को कहीं छोड़कर मत जाइएगा, अंत तक देखिएगा। स्टार्ट करते हैं, लेट्स begin. दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने बिहार, बिहार के सभी स्टूडेंट्स और JP University के, खास करके जो JP University में स्टूडेंट्स एडमिशन लिए हैं, इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। देखिए बिहार सरकार ने क्या बोला, बिहार में भी ओमिक्रॉन की जांच जल्द शुरू हो रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि तीसरी लहर की आशंकाओं को देखते हुए हम लोगों की पूरी तैयारी बनी हुई है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देखिए बोले मुख्यमंत्री, बिहार में अभी ओमिक्रॉन से पीड़ित का पता नहीं चला है, हमारा मकसद है कि अधिक से अधिक जाँच कराया जाए। अगर दोस्तों यहाँ पर देखिए क्या बताया जा रहा है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट की जांच बिहार में भी जल्द शुरू होगी। आए देखिए बताया जा रहा है कि आई जी I am S और अन्य जगहों पर इसकी व्यवस्था की जा रही है। जी हाँ, बिहार में अभी ओमिक्रॉन से पीड़ित का पता नहीं चला है, इसकी जांच के लिए हम लोगों ने दिल्ली सैंपल भेज दिए हैं। जी हाँ, बिहार सरकार ने इसकी जांच के लिए दिल्ली में सैंपल भेजा जा चुका है।
यहाँ पर बताया जा रहा है कि जिसकी रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है। उन्होंने यह भी कहा कि कई दिन हो गए हैं, रिपोर्ट में देरी होनी अच्छी बात नहीं है। जी हाँ, सोमवार को जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम के बाद वे पत्रकारों से बात कर रहे थे। एक सवाल के जवाब में मुख्यमंत्री ने कहा कि यह सही है कि फिर कोरोना संक्रमण राज्य में बढ़ते बढ़ने का चांस पूरा है। देखिए, बढ़ने लगा है, यहाँ पर बताया जा रहा है, खासकर पटना में अधिक आ रहा है कोरोना का, कोरोना के केस। जी हाँ, अब तीसरी लहर आने का मतलब यह है कि सब कुछ जितने भी शैक्षणिक संस्था हैं फिर से क्लोज होंगे। यहाँ पर बताया जा रहा है कि तीसरी लहर की आशंकाओं को लेकर हम सब सजग है और इसके लिए पूरी तैयारी सब लोग सक्रिय हैं। हमारा मकसद है यही कि अधिक से अधिक जांच जांच जो है अधिक से अधिक कराया जाए। कोई पीड़ित हो तो तुरंत उसको मतलब स्टेज भी स्टेप आप लोगों को हॉस्पिटल में भर्ती भी किया जाए। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देखिए बोला जा रहा है कि व्यवस्था फिर से होगी। सीएम ने कहा कि दूसरे देशों में ओमिक्रॉन बढ़ रहा है, देश के कुछ राज्यों में भी बढ़ा है। यह तो संक्रमण बहुत नीचे चला गया है, चला गया था, पर कुछ दिनों से फिर इसे देख रहे हैं। बाहर से जो आते हैं उन्हीं उन्हीं में यह संक्रमण मामला दिख रहा है। एयरपोर्ट से लेकर हर जगह पर जांच की जा रही है, व्यवस्था की जा रही है। सामान्य लोगों में इस तरह के केस अभी नहीं आया है, लेकिन आने की पूरी शंकाएँ बनी हुई है। यूनिवर्सिटी के बात करें दोस्तों, यूनिवर्सिटी में देखिए, यूनिवर्सिटी जो है अगर मान लीजिए केस कोरोना लॉकडाउन लगता है और कोरोना केसेस की जो संख्या है अधिक होती है तो फिर यूनिवर्सिटी में परीक्षा, result, admission, exam form, registration सब कुछ रद्द हो जाएगा। रद्द होने का मतलब ये है कि जो स्टूडेंट्स सत्रह जो है इस साल कंप्लीट होने वाले हैं, जिनका परीक्षा इस साल होने वाला है, जिनका रिजल्ट इस साल जारी होने वाला है, जिनका सब कुछ जो सत्रह है जो जल्द से जल्द कंप्लीट होना था, अब वो लेट होगा, बहुत ज़्यादा लेट होगा। अब देखिए जो लाइन लेंथ अच्छा सा अच्छा चल रहा था, लेकिन अब उसमें जो है देरी होगा। तो हे हे गाइज, हे सभी स्टूडेंट्स, वीडियो को अपने सभी निजी फ्रेंड दोस्तों को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को Subscribe करें कि आने वाली सभी जुड़ी जानकारी इसी तरह अपडेट भी अपडेट आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो यह वीडियो कैसी रही कमेंट बॉक्स में बताएं, नीचे मैसेज करके जरूर बताएं और वीडियो को शेयर करें। आने वाली सभी जुड़ी जानकारी इसी तरह अपडेट भी अपडेट आपको मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे बहुत जल्द, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय वंदे मातरम। चैनल पर न्यू जर हो तो Subscribe कर लेना जरूर भाई, कि आने वाली सभी जुड़ी जानकारी इसी तरह मिलता रहे सबसे पहले।